नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Spectrum Modern History की 73rd video में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे The Government Strategy, यानी कि ये जो आपके मॉडरेट्स थे, ये जो आपके एक्सट्रीमिस्ट थे, इनके अगेंस्ट गवर्नमेंट की क्या स्ट्रैटेजी थी, गवर्नमेंट ने कितने फ्लॉलेस तरीके से अपनी इस स्ट्रैटेजी को इम्प्लीमेंट किया। कैरेट एंड Stick Policy की यहाँ पे बात करेंगे, थ्री प्रॉन्ग्ड अप्रोच की यहाँ पे बात करेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे Morley-Minto Reforms of 1909, इसके थ्रू इलेक्शन के सिद्धांत को लेके आया गया। हालांकि इलेक्शन का सिद्धांत तो 1892 में ही आ चुका था, दोनों में क्या फर्क था उसके बारे में बात करेंगे। क्या Reforms आए उसके बारे बाद अंग्रेजों की तरफ से, उसके बारे में बात करेंगे। और फिर बात करेंगे हम लोग Evaluation. ये जो पूरा हम लोगों ने डिस्कस किया है मॉडरेट्स की बात, एक्सट्रीमिस्ट की बात, गवर्नमेंट का क्या रिस्पांस थी उसकी बात, इसका एक कंप्लीट Evaluation करेंगे हम लोग एंड में, और फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पर लाइक का बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, जितना हो सकेगा मैं आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। साथ साथ मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं, Telegram चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। अब बात करते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की। बात की जाए मॉडरेट्स की और एक्सट्रीमिस्ट की। देखिए, एक्सट्रीमिस्ट से तो नफरत करते ही थे ये अंग्रेज, क्या वो मॉडरेट से थोड़ा बहुत प्यार करते थे? क्या मॉडरेट्स के लिए उनके दिल में कुछ फीलिंग थी? कुछ नहीं था उनके दिल में मॉडरेट्स के लिए। वो मॉडरेट से भी उतनी ही नफरत करते थे। बट कहीं ना कहीं जो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन था वो थोड़ा डर रहा था। 1857 की यादें उनके दिमाग से गई नहीं थी। उनको पता है कि ये इंडियंस कभी भी सनक सकते हैं और हमारे ऊपर फिर से चढ़ के बोल सकते हैं। तो वो सनकने को अवॉइड करने के लिए, फिर से चढ़ के बोलने को अवॉइड करने के लिए कुछ करना जरूरी था। तो ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो प्लेटफॉर्म था, जो कि एक्सट्रीमिस्ट को और मॉडरेट्स को एक कॉमन प्लेटफॉर्म दे रहा था आगे आने के लिए, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट बोलने के लिए, इससे ये अंग्रेज रहे थे डर। ओके, आप देखोगे कि जो मॉडरेट्स थे, मॉडरेट्स को एक्सट्रीमिस्ट के काम करने के तरीके समझ में आ नहीं रहे थे। और 1905 के समय में, 1906 के समय में और 1907 के समय में इंडियन नेशनल कांग्रेस में दबदबा किसका था? मॉडरेट्स का था। इंडियन नेशनल कांग्रेस को डोमिनेट कौन कर रहा था? मॉडरेट्स कर रहे थे। और इन मॉडरेट्स को ये मिलिटेंट जो ट्रेंड नजर आ रहा था, मिलिटेंट नेशनलिस्टिक ट्रेंड, जैसे कि 1908 में अलीपुर बॉम्ब केस हुआ, इस तरीके की और भी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज हुई हैं जहां पे वायलेंट एक्टिविटीज को एग्जीक्यूट किया गया। तो ये चीजें इन मॉडरेट्स को समझ में नहीं आ रही थी, उनको पसंद नहीं आ रही थी। Last decade of nineteen century यानी 1890s में ये ट्रेंड, और आप कह सकते हो कि first decade of twenty century में ये ट्रेंड बहुत तेजी से देखने को मिला। और इस ट्रेंड के अगेंस्ट में जो गवर्नमेंट हॉस्टिलिटी थी, जो गवर्नमेंट रिप्रेशन था, जो गवर्नमेंट क्रुएलिटी थी, वो और तेजी से सामने आया। मॉडरेट्स को ऐसा लगता था कि अगर इस ट्रेंड को एक लिमिट से आगे बढ़ने दिया तो ये गवर्नमेंट की क्रुएलिटी और तेजी से आएगी।
ओके, तो मॉडरेट्स को इन अंग्रेजों ने चॉकलेट खिलाने की कोशिश की। मॉडरेट्स को लगा कि शायद अंग्रेज अब हमारी डिमांड को कंसीड कर देंगे अगर हम उनके अगेंस्ट में वायलेंस नहीं करते। बट कहीं ना कहीं अंदर से जो ब्रिटेन था वो मॉडरेट से भी नफरत करता था, क्योंकि मॉडरेट्स भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर थे, वो भी Reforms मांग रहे थे, वो भी सेल्फ गवर्नमेंट मांग रहे थे, वो भी एडमिनिस्ट्रेटिव डेवोल्यूशन मांग रहे थे, जो अंग्रेजों को पसंद नहीं आ रहा था, क्योंकि अंग्रेजी कुछ नहीं देना चाहते थे। अंग्रेज थे राजा और वो हमको गुलाम बना के रखना चाहते थे। तो कोई भी ऐसी फोर्स, कोई भी ऐसा ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप जो उनसे राइट्स मांगेगा वो अंग्रेजों को पसंद नहीं आएगा। तो मॉडरेट्स भी नहीं पसंद थे अंग्रेजों को, क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट से थोड़ा डर लगने लगा था और मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट की जो बॉन होमी थी, जो यूनिटी थी, उससे थोड़ा डरने लगा था। तो यहाँ पे अंग्रेजों को समझ में आया कि इन एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के बीच में फूट डालनी पड़ेगी। देखिए क्या लिखा है, with the coming of the Swadeshi and boycott movement and the emergence of militant nationalist trend in a big way, the government modified its strategy towards the nationalist. Now the policy was to be of rallying them. John Morley, the Secretary of State, or the policy of carrot and stick. It may be described as three-pronged approach of repression, conciliation and suppression. ये कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी के बारे में मैंने कई बार पहले भी आपसे बात करी है। आप कह सकते हो कि रैलिंग देम मतलब मॉडरेट्स को ये अपने तरफ रैली करना चाहते थे। देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस में आप ये छोड़ो, 1857 के समय की जो क्रांति थी वो क्रांति इतनी सक्सेसफुल क्यों हुई? क्योंकि कुछ तबके हमारी सोसाइटी के कुछ रीजन्स में कंबाइंड होकर ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट खड़े हो गए। तो ये जो यूनिटी थी, इस यूनिटी से डरते थे ये अंग्रेज। और इंडियन नेशनल कांग्रेस में मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट की जो यूनिटी थोड़े समय के लिए आई थी, इससे डर रहे थे ये अंग्रेज। तो अंग्रेजों ने क्या बोला, three step approach, repression, conciliation, suppression. पहले स्टेज में क्या किया कि एक्सट्रीमिस्ट को थोड़ा कम दबाओ, माइल्डली दबाओ, क्रूड इनका रिप्रेशन नहीं होता, माइल्डली रिप्रेशन होना चाहिए। समझाता हूं कैसे। 1907 में जब सूरत स्प्लिट हुआ, 1908 में बाल गंगाधर तिलक साहब के ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए। क्या 1905 में या 1906 में तिलक साहब ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था कि सेडिशन के चलते उनको 8 या 9 साल जेल में डाल देते? तो अंग्रेजों ने 1908 में तिलक साहब को जेल में क्यों डाला, 1905 या 1906 में ही क्यों नहीं डाल दिया? क्योंकि उस समय पे अगर ब्रिटेन तेजी से रिप्रेशन दिखाता तो कहीं ना कहीं वो मॉडरेट्स और नेशनलिस्ट को यूनाइट कर देता। लेकिन उस समय पे जो ब्रिटिश रिप्रेशन था वो थोड़ा माइल्ड था, एकदम से सबको जेल में नहीं डाला गया, क्रूड रिप्रेशन नहीं हुआ। क्योंकि क्रूड रिप्रेशन का, क्रूअल रिप्रेशन का जो रिस्पॉन्स आता है वो भी उतना ही क्रूअल होता है और उतना ही खतरनाक होता है। और ब्रिटिशर्स इस बात को जानते थे। ब्रिटिशर्स जानते थे कि अगर हमने पूरी तरीके से इनको दबाया तो ये भी हमारे पीछे पड़ जाएंगे।
इसलिए शुरुआत में ब्रिटिशर्स ने पूरी तरीके से ना दबा के थोड़ा थोड़ा दबाना शुरू किया, माइल्ड दबाना शुरू किया। तो एक्सट्रीमिस्ट को थोड़ा डराया, उससे मॉडरेट्स को डराने की कोशिश की, एक्सट्रीमिस्ट को दबाया, मॉडरेट्स को डराने की कोशिश की। दूसरी स्टेज में इन्होंने क्या किया कि मॉडरेट्स को चॉकलेट वॉकलेट बांटने शुरू किया। उन्होंने मॉडरेट्स को बोला कि देखो हम तुमको ये कंसेशंस करेंगे, देखो ब्रिटिश की पार्लियामेंट में ये सब चीज़ों के बारे में बात चल रही है, तुम्हारे इन इन चीज़ों के बारे में बात चल रही है, यहाँ यहाँ पे हम तुमको रिफॉर्म्स देंगे और ये रिफॉर्म्स हम आपको तब देंगे जब आपकी वॉयलेंट एक्टिविटी बंद होगी, तो ये जो एक्सट्रीमिस्ट कर रहे हैं इसको आप रुकवाइए। इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे वो सीधे सीधे वॉयलेंस में इन्वॉल्व नहीं थे, वो सीधे सीधे वॉयलेंस को प्रीच भी नहीं करते थे, बट कहीं ना कहीं वो इनडायरेक्ट सपोर्ट देते थे। जैसे कि पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जो अलीपुर बॉम्ब केस हुआ था 1908 का, जिसमें खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने डगलस किंगफोर्ड के जो कैरावान था उस पर बम फेंका था, बट उसमें दो यूरोपियन लेडीज थी जिनकी जान चली गई थी। कभी इस चीज को तिलक साहब ने सीधे सीधे सपोर्ट नहीं किया, बट एक इनडायरेक्ट सपोर्ट दिया। तो यहां पे मॉडरेट्स को समझा रहे हैं ब्रिटिशर्स की देखो ये जो एक्सट्रीमिस्ट हैं ये गलत कर रहे हैं और अगर आप इनका साथ दोगे तो अच्छा नहीं होगा, इससे बेटर ये रहेगा कि आप हमारे साथ दे दो, क्योंकि अगर आप इनका साथ दोगे तो जो ब्रिटेन के पार्लियामेंट में थोड़े बहुत आपको रिफॉर्म्स देने की बात की जा रही है वो रिफॉर्म्स आपको नहीं मिलेंगे, तो गड़बड़ हो जाएगी। तो कुल मिला के अंग्रेज कर क्या रहे थे, मॉडरेट्स को एक्सट्रीमिस्ट से अलग कर रहे थे, थोड़ा अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहे थे और उसके बदल में उनको प्लेसेट करने के लिए, खुश करने के लिए थोड़े बहुत इनको रिलैक्सेशंस देने की बात कर रहे थे। एग्जैक्टली क्या रिलैक्सेशन देंगे इस पे कभी भी अंग्रेजों ने कोई क्लैरिटी नहीं दी। वो बोलते थे कि देखिए पार्लियामेंट में जो हमारे बॉसेस हैं वो बैठ के डिस्कशन कर रहे हैं और जल्दी आपको कुछ बताया जाएगा। और फाइनली जब सेकेंड स्टेज में मॉडरेट्स को एक्सट्रीमिस्ट से आइसोलेट करने में जब ब्रिटिश गवर्नमेंट सक्सेसफुल हो गई, उसके बाद इन्होंने एक्सट्रीमिस्ट को अपनी पूरी माइट के साथ सप्रेस करना शुरू किया। अगर मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में एक यूनिटी होती तो एक्सट्रीमिस्ट को इतना गंदी तरीके से सप्रेस करना मॉडरेट्स की बस की नहीं होती। ना मॉडरेट्स और ना ही एक्सट्रीमिस्ट ब्रिटेन की इस पॉलिसी को समझ पाए और कहीं ना कहीं ये जो कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की, ये जबरदस्त सक्सेसफुल हुई। सूरत स्प्लिट इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल था। और इस तरीके की बहुत सी पॉलिसीज थी जो ब्रिटिशर्स ने इंडिया में चलाई इंडिया को कंट्रोल करने के लिए, और वो सक्सेसफुल हुई हैं। कहीं ना कहीं उसने इंडिया को अंदर से तोड़ दिया, अंदर से कमजोर कर दिया। और उसमें से एक पॉलिसी है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स ऑफ 1909। अक्टूबर 1906 में क्या हुआ कि एक ग्रुप ऑफ मुस्लिम एलिट्स, अब यहाँ पे जब जिन मुस्लिम लीडर्स की मैं बात करूंगा दोस्तों, कहीं से भी उन मुस्लिम लीडर्स को ना आप मुस्लिम मासेस का रिप्रेजेंटेटिव समझिएगा, ना ही आप उनको मुस्लिम मासेस का हितैषी समझिएगा। क्योंकि देखिए जो पीजेंट्री थी, जो लोअर क्लास थी, उस लोअर क्लास के साथ इंडियन नेशनल कांग्रेस कनेक्ट कर पाई थी, मुस्लिम लीग कभी भी कनेक्ट नहीं कर पाई। मुस्लिम लीग ने हर इंपॉर्टेंट इंडियन, आप कह सकते हो, इनिशिएटिव को अपोज किया, चाहे वो क्विट इंडिया मूवमेंट हो, और मैं मुस्लिम लीग की बात कर रहा हूं स्पेसिफिकली। मुस्लिम मासेस ने बढ़ चढ़ के देश की आज़ादी में हिस्सा लिया है, बढ़ चढ़ के उन्होंने कुर्बानियां दी हैं देश की आज़ादी के लिए। लेकिन ये जो मुस्लिम लीग थी, कहीं ना कहीं ये इंडिया की पार्टीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल था। एंड तक मुस्लिम लीग ब्रिटिशर्स को पैसिफाई करती रही। क्यों? सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव के लिए कि ब्रिटिशर्स उनको एक अलग पाकिस्तान दे दे। वो कभी भी एक यूनिफाइड इंडिया नहीं चाहते थे, वो धर्म के नाम पे देश को तोड़ना चाहते थे। और कहीं ना कहीं उन्होंने मुस्लिम मासेस को इस चीज़ के लिए मोबिलाइज किया, लेकिन मुस्लिम मासेस ने देश के लिए बहुत जाने दी हैं, इस बात में कोई डाउट नहीं है। तो अब देखोगे शिमला डेप्यूटेशन आया और इसके लीडर्स थे कुछ मुस्लिम एलिट्स। अभी अक्टूबर 1906 में क्या हुआ कि एक लीडर थे आगा खान, वो मिले वाइसराय लॉर्ड मिंटो से और लॉर्ड मिंटो से बोला कि साहब हमको सेपरेट इलेक्टोरेट्स दे दो और हमको एक्सेस न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ दो, यानी कि जितना हमारा प्रोपोर्शन है पूरी आज़ादी में उससे ज़्यादा आप हमको रिप्रेजेंटेशन दो। क्यों? क्योंकि देखिए हम आपके अंपायर के डिफेंस के लिए कितना काम कर रहे हैं। ये जो मुस्लिम लीग बनी थी ना, ये Muslim League Indian National Congress को एक तरीके से काउंटर करने के लिए बनी थी। तो जहां Indian National Congress nationalistic feeling को प्रमोट कर रहा था और इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर हर धर्म हर तबके के लोगों को सपोर्ट दिया जा रहा था, हालांकि ये एक अलग बात थी कि जो हिंदू लीडर्स थे वो हिंदू तरीके से चीज़ों को प्रोपोगेट करते थे, तो उसके साथ मुस्लिम मासेस अपने आप को एसोसिएट नहीं कर पाते थे। और कहीं ना कहीं जो ब्रिटेन की डिविजिव पॉलिसीज थी, जैसे कि कर्जन के समय पे ही जो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, इसको आप कह सकते थे कि एक तरीके से ये जो बंगाली नेशनलिज्म थे इसको रोकने के लिए एक पॉलिसी थी, रिलीजन के नाम पे सोसाइटी को तोड़ने के लिए एक पॉलिसी थी। और भाई ये पॉलिसीज अंग्रेजों की सक्सेसफुल भी हुई है। तो आप देखोगे कि आगा खान, ठीक है, शिमला डेप्यूटेशन लेके पहुंचे लॉर्ड मिंटो वाइसराय के पास और उससे बोला कि आप मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दीजिए और जितनी हमारी प्रोपोर्शन है पॉपुलेशन का उससे ज्यादा हमको रिप्रेजेंटेशन दीजिए। क्यों? क्योंकि हम आपके अंपायर के लिए, डिफेंस के लिए अलग तरीके से काम कर रहे हैं, हम इंडियन नेशनल कांग्रेस को अपोज करेंगे। इस तरीके की सारी बातें हुई। तुरंत ही ये जो आगा खान वाला शिमला डेप्यूटेशन थे, जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे, इन्होंने मुस्लिम लीग की लीडरशिप ले ली। मुस्लिम लीग को किसने बनाया था? नवाब सलीमुल्लाह ने बनाया था, ढाका में थे ये, इनके मदद की थी नवाब मोहसिन मुल्क, वकार उल मुल्क। तो आप देखोगे दिसंबर 1906 में बनेगा आपका मुस्लिम लीग, अक्टूबर 1906 में आया था शिमला डेप्यूटेशन। तो ये जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे ये मिल गए, मिलके इन्होंने मुस्लिम लीग की लीडरशिप ली और अंपायर को बोला कि देखिए सर हम तो आपके साथ हैं, और जो मुस्लिम इंटेलिजेंट क्लास है, जो मुस्लिम लोअर क्लास है, मिडिल क्लास है, पीजेंट्री, इनका एम था कि ये इनको, इन सेक्शंस को इंडियन नेशनल कांग्रेस से दूर रखें। कहीं भी जो ये लीडर्स थे जिनका मैंने आपके सामने नाम लिया, ये नेशनलिस्टिक नहीं थे। ये लीडर्स ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के सारे इंडिपेंडेंस इनिशिएटिव को अपोज किया है। ये सिर्फ आप कह सकते हो कि अंपायर के फेवर में रह के अपने लिए कुछ अलग बेनिफिट्स मांगना चाहते थे, देश को आजाद कराने के लिए कुछ भी नहीं कर रहे थे। तो हो सकता है कि अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस देश की आज़ादी के लिए ना रहती और मुस्लिम लीग के तरीके को अपनाया जाता तो हो सकता है आज 2020 में भी हम गुलाम होते या फिर एक तरीके की कॉलोनी होते, जो कुछ भी होता वो एक अलग चीज़ है। अब यहाँ पे Reforms की बात करते हैं। जो वॉइसरॉय थे लॉर्ड मिंटो, ठीक है, और उनके साथ जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे जॉन मॉर्ले, अब उनके सामने ये सजेशन आया और सजेशन क्या था मुस्लिम लीग की तरफ से कि भैया आप एक काम करो, सेपरेट इलेक्टोरेट्स दे दो। ये तो मिरलो, मॉर्ले मिंटो के लिए एक आप कह सकते हो ना कि केक रख दिया वो प्लेट पे, अरे ये तो सोसाइटी को तोड़ना ही चाह रहे थे, मॉडरेट्स को एक्सट्रीमिस्ट से तोड़ने में इन्होंने जान लगा दी और यहाँ पे भी इनको एक मौका मिल गया कि चलो भाई एक काम करते हैं, मॉडरेट्स का सपोर्ट ले लेते हैं, मुस्लिम्स का सपोर्ट ले लेते हैं, तो ये सारी ब्रांचेस हमारी तरफ जाएंगी, तो ये जो नेशनलिस्टिक मूवमेंट उठ रहा है इसको हम दबा देंगे। अब ध्यान दीजिए, यहाँ नेशनलिस्टिक मूवमेंट में हर क्लास और हर रिलीजन के लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हिंदूज भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मुस्लिम्स भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये मुस्लिम्स जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में कूद रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इन मुस्लिम्स को मुस्लिम लीग ने क्या बोल रहा है कि आप भटक रहे हो, आप हटो। आप समझ रहे हो ना यहाँ पे क्या हो रहा है। उसके बाद आप देखोगे कि क्या आएगा, Morley-Minto Reforms आएगा। और इस Morley-Minto Reforms को क्या बोला गया, Indian Council एक्ट ऑफ 1909। क्या क्या बोला गया इस Indian Council एक्ट ऑफ 1909? भैया नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप के लिए इलेक्टिव प्रिंसिपल को रिकॉग्नाइज किया गया। क्या इलेक्शन का सिद्धांत 1909 में पहली बार आया था? नहीं। इलेक्शन के सिद्धांत को इनडायरेक्टली इंट्रोड्यूस कर गया था, कर दिया गया था इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 में। इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 में जिस इलेक्शन के सिद्धांत को इंट्रोड्यूस कर दिया गया था नाम के लिए, कुछ उस तरीके का ही आपका 1909 में था। 1909 में भी जो इलेक्शंस हुए ना, डायरेक्ट नहीं थे। मैं बताता हूं अठारह सौ बानवे में क्या हुआ। अठारह सौ बानवे में यानी 1892 का जो आपका इंडियन काउंसिल एक्ट आया तो उसमें क्या बोला गया कि भैया जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स, अब याद रखिए दोस्तों, दो तरीके की लेजिस्लेटिव असेंबलीज थी। एक तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी जो सेंटर में काम करती थी, एक प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली थी जो प्रोविंसेस में काम करती थी। इनमें दो प्रकार के नंबर थे, एक ऑफिशियल मेंबर, एक non official member. Official member थे यूरोपियंस, नॉन ऑफिशियल मेंबर थे इंडियंस। शुरुआत में जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे जो कि इंडियंस हुआ करते थे, वो इन अंग्रेजों के चमचे हुआ करते थे। जैसे जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस सीन पे आएगी, वैसे वैसे जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स है उसमें कुछ नेशनलिस्टिक लोग भी घुसने लगेंगे।
तो Indian council act of 1892 में यह बोला गया कि भैया सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के कुछ नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की जो नॉमिनेशन है ना, वो वॉइसराय किसके रिकमेंडेशन पे करेगा? प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की रिकमेंडेशन पे करेगा, बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स की रिकमेंडेशन पे करेगा। और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स है उनकी अपॉइंटमेंट गवर्नर किसके रिकमेंडेशन पे करेगा? डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के रिकमेंडेशन पे करेगा, म्यूनिसिपैलिटी के, यूनिवर्सिटीज के, ट्रेड एसोसिएशन, चैम्बर्स, जमींदार के रिकमेंडेशन पे करेगा। और ये रिकमेंडेशन कैसे आएगी? तो जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली है वो अपने अंदर से कुछ इलेक्शन वगैरह करेंगे, बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स अपने अंदर कुछ इलेक्शन करेंगे और उस इलेक्शन के बेसिस पे ये नाम भेजेंगी आपके वॉइसराय के पास और वॉइसराय उस पर्सन को अपॉइंट कर देगा। तो एक तरीके का इलेक्शन ही तो हुआ ये। इस इलेक्शन के सिद्धांत को इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 में जोड़ दिया गया था। इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 देखना चाहते हैं या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 देखना चाहते हैं, मेरे नाम के साथ इन एक्ट्स को यूट्यूब पे सर्च मार दीजिए, मैंने अलग से बहुत पहले इनके ऊपर वीडियो बना दी है। अब आप बात करो इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में, इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में भी बोला गया कि ठीक है भैया, ये जो नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप है ना काउंसिल्स की, इसमें भी इंडियंस को इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का अधिकार मिलेगा। यानी कि जो नॉन ऑफिशियल मेंबर हैं आपके, जो इंडियन मेंबर्स हैं सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के, इनको जो अंग्रेजी सरकार सीधे सीधे नॉमिनेट कर देती है तो ठीक है, आप एक काम करो, लोग ही इलेक्ट करेंगे इनको। अभी लोग इलेक्ट करेंगे, किस तरीके से इलेक्ट करेंगे ये एक अलग चीज है, उसको हम थोड़ी देर में देखेंगे। इन Morley-Minto Reforms में 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में एक बड़ी कंट्रोवर्शियल चीज थी कि मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया और ये बोला गया कि जो मुस्लिम सीटें हैं उन पे लो, जो लोग लड़ेंगे वो तो मुस्लिम होंगे ही होंगे, उनके लिए वोट भी केवल मुस्लिम जनता डालेगी। तो ये सबसे कंट्रोवर्शियल चीज थी। Morley-Minto Reforms को एक कम्युनल एलिमेंट जो था उसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया था यहाँ पे अंग्रेजी सरकार ने। ओके, और आप देखोगे यहाँ पे इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप को बढ़ाया गया। प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी ले आई गई और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में ऑफिशियल मेजोरिटी रही, लेकिन नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को बढ़ाया गया। अब आप बोलोगे ये official majority non official majority क्या थी, मैं आपको बताता हूँ। जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, उसमें थे टोटल 69 मेंबर्स। अभी इन 69 में से 37 ऑफिशियल मेंबर्स थे और 32 नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे। अभी 37 ऑफिशियल मेंबर्स मतलब यूरोपियन मेंबर, 32 नॉन ऑफिशियल मेंबर्स मतलब इंडियन मेंबर्स। तो 69 की मेंबरशिप में 37 ऑफिशियल है, तो मेजॉरिटी किसकी होगी? ऑफिशियल मेंबर्स की मेजॉरिटी होगी, तो इंडियंस की मेजॉरिटी नहीं है। तो इस इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में ऑफिशियल मेजॉरिटी रही, तो यूरोपियंस थी उनको मेजॉरिटी रही, इंडियंस को मेजॉरिटी नहीं मिली।
लेकिन इसी इंडियन काउंसिल एक्ट में जो आपकी प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी वहां पे नॉन ऑफिशियल मेजॉरिटी कर दी गई। अभी प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की मैं टोटल मेंबरशिप आपको नहीं बता सकता हूं, क्योंकि प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो मेंबरशिप थी वो अलग अलग थी। तो बंगाल में अलग नंबर ऑफ मेंबर्स थे, बॉम्बे में अलग नंबर ऑफ मेंबर्स थे, मद्रास में अलग नंबर ऑफ मेंबर्स थे। ठीक है, अगर आप बात करो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की टोटल 69 मेंबर, जिसमें से सैंतीस है ऑफिशियल, बत्तीस है नॉन ऑफिशियल। अभी इन बत्तीस को भी बहुत से पार्ट्स में बांटा गया। अब देखिए यहां पे आएगा असली बवाल। ये बत्तीस आपके क्या है? ये बत्तीस हैं आपके इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल्स। ओके, अब आप देखो इन बत्तीस इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल्स में से पांच को नॉमिनेट किया गया, तो इफेक्टिवली सत्ताईस इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल्स हैं। तो सत्ताईस ऐसे इंडियंस हैं जिनको इलेक्ट किया गया है। तो नॉन ऑफिशियल्स में टोटल थे बत्तीस, बत्तीस में से पांच को नॉमिनेट किया तो सत्ताईस को इलेक्ट किया गया। अभी इन सत्ताईस जिनको इलेक्ट किया जा रहा है उसमें से आठ सीटें मुस्लिम्स के के लिए रिजर्व की गई हैं। उसके बाद आप देखोगे चार सीटें ब्रिटिश कैपिटलिस्ट के लिए रिजर्व की गई हैं, दो सीटें लैंडलॉर्ड्स के लिए रिजर्व करी गई हैं और तेरह सीटें जनरल इलेक्टोरेट के लिए रिजर्व की। तो आठ चार बारह दो चौदह तेरह सत्ताईस, तो ये सत्ताईस जो इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप्स थी उसमें से ये था। मुस्लिम्स को दी गई आठ सीटें, ब्रिटिश कैपिटलिस्ट को चार, लैंडलॉर्ड को दो और तेरह सीटें किसको, जनरल इलेक्टोरेट को। तो यहां पे आप देखिए कि आठ सीटें मुस्लिम्स के लिए रिजर्व की गई और बोला गया कि इन आठ सीटों के लिए जब वोटिंग होगी तो सिर्फ मुस्लिम्स उसमें वोट डाल रहे हैं, यानी सीधे सीधे सोसाइटी को कम्युनलाइज करने की कोशिश की जा रही है। और ये कम्युनलाइजेशन टू वे हुआ, आप ये नहीं बोल सकते हो कि सिर्फ मुस्लिम्स ने किया। जब इन तेरह सीटों पे कैंडिडेट को नॉमिनेट करने की बात की गई तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि ठीक है यहाँ पे भी आप मुस्लिम कैंडिडेट्स को नॉमिनेट कर सकते हो, चूंकि ये तो जनरल इलेक्टोरेट्स है ना। तो जो हिंदू सेक्शन थे वो क्या बोलने लगेंगे कि अरे भाई इनको तो ऑलरेडी आठ सीटें मिल चुकी, तो इन तेरह में से क्यों दे रहे हो। तो बहुत उस समय पे कह सकते हो कॉन्फ्यूजन और कॉम्प्लेक्स स्थिति पैदा हो गई थी इस Morley-Minto Reforms के बाद। बहुत ही प्रॉपर और चालाक और तेज तर्रार तरीके से यहाँ पे सोसाइटी को तोड़ा था इन्होंने। और ये जो नाम के सत्ताईस इलेक्टेड मेंबर्स रखे थे ना, इनका भी जो इलेक्शन था वो भैया इनडायरेक्ट था और जबरदस्त इनडायरेक्ट था। तो लोकल लेवल के लोग एक इलेक्टोरल कॉलेज बना के प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोगों को इलेक्ट करेंगे, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोग क्या करेंगे, वो सेंट्रल लेजिस्लेचर के इलेक्टेड मेंबर्स को इलेक्ट करेंगे। तो ये जो सत्ताईस इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे ये इलेक्शन के बाद आ रहे थे, यानी लोकल बॉडीज के लोग, अभी लोकल बॉडीज के लोग इलेक्ट करेंगे प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोग, और वो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोग इलेक्ट करेंगे सेंट्रल लेजिस्लेचर के लोग। तो बड़ी सारी लेयर बन रही है। हालांकि उतना लेयर में घुसने की जरूरत है नहीं, क्योंकि उतना काम का है नहीं।
ओके, यहाँ पे आप देखोगे कुछ और सोसाइटी को डिसाइड डिवाइड करने के लिए चीजें की गई। आपको पता है कि जो मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन था उसको तो एक्सेस में दिया ही गया, क्योंकि एक कम्युनिटी को बुरी तरीके से अपीस करके इंडियन नेशनल कांग्रेस और बढ़ते नेशनलिज्म को रोकने की एक सोची समझी चाल थी अंग्रेजों की। साथ साथ मुस्लिम वोटर्स के लिए जो इनकम क्वालिफिकेशन थी वो भी कम रखी गई। तो आपको पता था उस समय पे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज नहीं थी। उस समय पे भैया वोट डालने की ताकत भी केवल उन लोगों के पास मिलती थी जो एक मिनिमम अमाउंट ऑफ टैक्स देते थे, एक मिनिमम अमाउंट ऑफ लैंड था उनके पास। तो देखिए इसके बारे में अलग अलग लोगों ने क्या बोला गया। लॉर्ड मॉर्ने ने क्या बोला कि reforms may not save the Raj but if they don't nothing else will. क्या कह रहे हैं कि भैया ये जो Reforms आ रहे थे, भले इन Reforms में कुछ सब्सटेंशियल था नहीं, बट कहीं ना कहीं ये Reforms जो नेशनलिस्टिक फीलिंग है उनको बढ़ने में रोक रहे थे। इन Reforms के चलते हम सोसाइटी को और तेजी से डिवाइड कर पा रहे थे और अपने राज की फाउंडेशंस को और स्ट्रॉन्ग कर पा रहे थे। ओके, मॉन्टफोर्ड रिपोर्ट ने क्या बोला कि जो 1909 के Reforms थे ये इंडियन प्रॉब्लम्स को सुलझाने के लिए नहीं थे, इन्होंने इंडियन प्रॉब्लम्स को और बढ़ा दिया, कोई भी आंसर नहीं किया। और जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या बोला कि इंडिया का जो यूनिफाइंग चल रहा था, इंडिया का जो अमलगमेशन चल रहा था, इंडिया की जो हिस्टोरिकल यूनिटी को बढ़ाने की कोशिश की जा रही थी, उस यूनिटी को तोड़ दिया इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट्स को लाके। आप देखोगे कि इसी Indian Council एक्ट ऑफ 1909 के थ्रू नाम के लिए लेजिस्लेचर्स की पावर को बढ़ाया गया। अब एक्चुअली में जो मॉडरेट्स Reforms मांग रहे थे उसमें अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने थोड़ा बहुत लेजिस्लेचर की ताकत को बढ़ा दिया। तो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की भी ताकत को बढ़ाया, इनफैक्ट जो नॉन ऑफिशियल मेंबर थे उनकी ताकत को बढ़ाया, और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में भी जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे उनकी ताकत को बढ़ाया। तो ताकत को किस तरीके से बढ़ाया कि भैया ये ज्यादा सवाल पूछ सकते हैं, ये सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ये separate items of the budget पे वोटिंग डाल सकते हैं, पर बजट एज अ होल पे वोटिंग नहीं डाल सकते। अभी देखो दोस्तों कितने शाणे हैं अंग्रेज। वोट डालने का मतलब क्यों दिया जाता है कि मेजोरिटी उसको सपोर्ट करे। अभी इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली में तो मेजोरिटी ऑफिशियल्स की है, तो वोटिंग में ऑफिशियल ही जीतेंगे। अभी जो नॉन ऑफिशियल आपने मेंबरशिप दी उसमें से पांच नॉमिनेट किए हैं, तो नॉन ऑफिशियल मेंबर है बत्तीस, उसमें से पांच नॉमिनेट है, वो पांच नॉमिनेट कौन कर रहा है? अंग्रेजी सरकार। अंग्रेजी सरकार अपने टट्टुओं को नॉमिनेट करेगी, वो तो उन्हीं के लिए वोट करेंगे। इन बाकी बचे हुए सत्ताईस को भी आपने धर्म के नाम पे तोड़ दिया, तो जिनको आपने धर्म के नाम पे तोड़ दिया वो भी कुछ पॉलिटिक्स के थ्रू ब्रिटिश सरकार को सपोर्ट करने लगेंगे। तो एक्चुअली में जब बजट को इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो उसका पोजीशन बहुत कम होगा। तो वोट डाल भी दोगे आप अलग-अलग आइटम्स पे उसके अगेंस्ट में तो कुछ खास होने वाला है नहीं, और ओवरऑल पूरे बजट पे आप वैसे भी वोट नहीं कर सकते हो। तो in fact on ground Indians को कुछ भी नहीं दिया गया इस इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 में।
कुछ अच्छी चीजें हुई, जैसे वाइसराय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पहले इंडियन मेंबर को किसको बनाया गया, सत्येंद्र प्रताप प्रसाद सिन्हा साहब को। इसके बारे में तो मैंने अपनी पॉलिटिक वीडियो में भी डिटेल में आपको बताया। तो कुल मिला के अगर आप Evaluation करोगे तो 1909 में एक्चुअली में इंडियंस को यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला है। अगर आप Evaluation करते हो इस Morley-Minto Reforms का, तो Morley Minto Reforms was actually a disaster for Indians, a big disaster for Indians. Lord Morley ने साफ-साफ बोल दिया कि अगर कांग्रेस सेल्फ गवर्नमेंट मांग रही है तो सेल्फ गवर्नमेंट लाइक तो उस 1909 में कुछ भी नहीं है। और अगर आप सोच रहे हो कि किसी भी तरीके का पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट या रिस्पॉन्सिबल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट आ रहा है देश में, तो ये आपकी गलत फहमी है। ओके, सीधी सीधी बात थी, इन कॉन्स्टिट्यूशनल Reforms को इसलिए लेके आया गया था कि ये जो नेशनलिस्ट रैंक थी जिसमें मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट की यूनिटी बढ़ रही थी, इसको तोड़ो, मॉडरेट्स को कंफ्यूज करो, इन सेप-, इन एक्सट्रीमिस्ट से अलग करो। और किसके थ्रू अलग किया है इन्होंने, सेपरेट इलेक्टोरेट्स। तो जब ये सेपरेट इलेक्टोरेट्स आए थे ना, मॉडरेट्स को भी समझ में आ गया था कि हमने क्या कर दिया। तो मॉडरेट्स को और मुस्लिम्स को सोची समझी चाल के तहत इन्होंने National Movement से हटाने की कोशिश की। और यहाँ पे भी लिखा है, यहाँ पे जो मुस्लिम्स को अपीजमेंट की बात की थी ना, ये सिर्फ एक small section of Muslim elite था। जो सबसे मेजर तबका था, जो किसान तबका था, लोअर मिडिल क्लास तबका था, उसको तो इन सब चीजों से वैसे भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। जो मेजर लीडर्स थे उनको अपनी तरफ खींच के ये दिखाने की कोशिश की जा रही थी कि पूरी की पूरी कम्युनिटी ही अलग है देश से। हिंदू मुस्लिम के अंदर एक बड़ी स्ट्राइफ है। इस तरीके की चीजों को यहाँ पे ब्रिटिश ने प्रमोट करना शुरू किया। और कम्युनलिज्म तो एक ऐसी चीज है कि यहाँ पे छोटी-छोटी चीजें अफेक्ट डाल देती हैं। एक छोटा सा सोशल मीडिया पोस्ट, ठीक है, गाय को मार के या पिग को मार के कहीं फेंक देना, ये सब चीजें बहुत दंगे धड़काने के लिए इंडिया में, और इस चीज में ब्रिटिश परफेक्ट थे। ओके, प्लस जो सिस्टम ऑफ इलेक्शन को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था 1909 में, जैसा कि मैंने आपको बताया 1892 में सिस्टम ऑफ इलेक्शन का एक बेसिक ढांचा दिया गया था। 1909 में भी सिलेक्शन के सिस्टम को लाया गया, बट बहुत ज्यादा इनडायरेक्ट था, डायरेक्ट नहीं था। तो डायरेक्टली लोग जिनके पास minimum amount of tax paying power है वो लोकल बोर्ड के लोगों को सेलेक्ट करेंगे, लोकल बोर्ड के लोग प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोगों को सेलेक्ट करेंगे, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के लोग आपके सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लोगों को सिलेक्ट करेंगे, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लोग सेलेक्ट करेंगे। तो क्या मतलब है इतने सारे आप, अगर तो ऐसा होता कि भैया इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, यहाँ पे imperial legislative council, central legislative council, imperial legislative assembly, central legislative assembly, एक ही चीज है मैं जो बोल रहा हूँ, कभी-कभी अलग बोल दे रहा हूँ। अब या तो इनके मेंबर्स के लिए वोटिंग सीधे-सीधे लोग देते, ऐसा भी नहीं है। तो लोग जो एक मिनिमम अमाउंट ऑफ टैक्स देते हैं, जिनके पास एक मिनिमम अमाउंट ऑफ लैंड है, वो पहले किसको वोट देंगे? लोकल बोर्ड के मेंबर्स चुनेंगे। वो लोकल बोर्ड के मेंबर्स प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के मेंबर को चुनेंगे, वो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के मेंबर सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर को चुनेंगे। तो क्या मतलब है आपने इतनी सारी लेयर बना दी, काहे के इलेक्शन? ये तो फर्जी इलेक्शन हो गए, बेकार के इलेक्शन हो गए।
और उसके बाद जो लोग इलेक्ट होके आ रहे थे ना, उनके अंदर भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, ठीक है। कहीं ना कहीं वो बेकार की बातों पे अपनी बातों को खत्म करते थे। कुछ लोग थे जैसे कि गोपाल कृष्ण गोखले साहब थे, वो कंस्ट्रक्टिव चीज़ों पे बहस करना चाहते थे, तो यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन की डिमांड कर रहे थे, रिप्रेसिव पॉलिसीज के अगेंस्ट बात कर रहे थे, साउथ अफ्रीका में इंडियन लेबरर्स के अगेंस्ट जो अत्याचार हो रहा था उसके लिए बात कर रहे थे। लेकिन एक्चुअली में आप देखोगे जो एंड में समेशन निकल के आएगा, Indian Council एक्ट ऑफ 1909 ने इंडियंस के लिए एक्चुअली में कुछ भी नहीं किया, बस इंडियंस को यहाँ पे बेवकूफ़ बनाया गया। एंड में एक समरी दे रखी है इस चैप्टर की, वो समरी के बारे में बात करने का कोई फायदा नहीं, मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में चीज़ें समझा दी हैं। अगली वीडियो में chapter 13 first phase of revolutionary activities 1907 to 1917 में आपको बताऊंगा, जहां पर हम लोग शुरुआत करेंगे कि why the surge of revolutionary activities in India, the revolutionary programme, survey of revolutionary activities और सर्वे रीजन वाइज। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बंगाल की, फिर दूसरी जगहों की। तो thank you for watching this video friends, have a great day, good bye.